हेलो एवरीवन, मैं एम डी यादव और आप देख रहे हैं SURYODAY Success Point। आज के इस क्लास में हम सॉल्व करेंगे कक्षा छः और सात की जो गणित की कार्यपुस्तिका है, उस कार्यपुस्तिका के कार्यपत्रक 65 और 66। चलिए स्टार्ट करते हैं। भाजकता के नियम लिखते हैं। तीन की भाजकता का नियम क्या है? तीन की भाजकता का नियम है अंकों का योग तीन से भाज्य हो, अंकों का, का योग तीन के पहाड़े में हो, तीन के पहाड़े में हो। छह की भाजकता का नियम दो व तीन दोनों से भाज्य, दोनों से भाज्य। ग्यारह की भाजकता का नियम सम व विषम अंकों का योग, सम व विषम अंकों का योग का अंतर, योग का अंतर जो है ग्यारह के पहाड़े में, में आता हो, आता हो। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दस से भाज्य? अब दस से भाज्य के लिए पीछे ओनली फॉर जीरो देखना है आपको, क्या होना चाहिए लास्ट में? जीरो। यहाँ पे जीरो है तो हाँ हो गया, यहाँ पे दो है नहीं होगा, यहाँ पे जीरो है तो यस, यहाँ पे सात है नो, यहाँ जीरो यस, जीरो है यस, जीरो है लास्ट में यस, छह है नहीं होगा, जीरो है यस। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन कौन सी संख्या दो से विभाज्य होती है या, या ना में उत्तर दें, हाँ या ना में देना है अपन को दो से। अब दो से भाज्य के लिए देखना पड़ेगा, दो है, चार होनी चाहिए, छह, आठ और लास्ट में जीरो, या तो दो हो लास्ट में, या चार हो, या छह हो, या आठ हो, या जीरो होना चाहिए। तो वो संख्या किससे होगी? दो से भाज्य होगी। सबसे पहले है दो यस, चार यस, एक क्रॉस, आठ यस, छह यस और एक क्रॉस। एक है यहाँ पे नहीं होगा, दो आ रहा है तो यस और जीरो है तो यस। नेक्स्ट, पांच से विभाज्यता के लिए ध्यान देना, जीरो और पांच होना चाहिए लास्ट में। क्या होना चाहिए? जीरो और पांच। तो जीरो है यस, पांच यस, एक है नहीं होगा, दो है नहीं, जीरो है यस, इसमें भी जीरो यस, पांच यस, जीरो यस और दो नहीं। नेक्स्ट, निम्न में से जो कथन सत्य हो उसके सामने सही का निशान लगाना है और जो गलत असत्य हो उसके सामने क्रॉस का निशान लगाना है। यदि कोई संख्या पांच से विभाज्य है तो वह दस से विभाज्य होगी, ऐसा नहीं है, यह सत्य है, क्योंकि जो पांच से विभाज्य है वो दस से विभाज्य नहीं होगी, क्योंकि पच्चीस पांच के बारे में आता है लेकिन दस से नहीं कट होगा, इसलिए। यदि कोई संख्या छह से विभाज्य है तो वह नौ से विभाज्य होगी, नहीं, जो संख्या छह से विभाज्य है वो नौ से विभाज्य नहीं होगी। छह में छह दोबारा छह तीन अठारह, छह चौका चौबीस, लेकिन नौ चौबीस से के चौबीस के पाड़े में, नौ के पाड़े में चौबीस नहीं आता है तो नहीं, मतलब ये होगा आपका असत्य।
यदि कोई संख्या आठ से विभाज्य है तो दो चार से भी विभाज्य होगी। हाँ ये सही है, सत्य। नेक्स्ट विभाज्यता के नियम के आधार पर जाँच करके बताइए। दो का नियम था, पाँच नहीं होगा, नौ भी नहीं होगा और एक भी नहीं होगा। अब तीन से तो अंकों को जोड़ के देखना पड़ेगा अपन को। तीन और दो पाँच पाँच और पाँच दस, क्या दस आता है? नहीं। चार और दो छह छह में मैंने नौ जोड़ा पंद्रह तो यस। चार और चार आठ आठ और एक नौ तो यस। बट दो के बारे में नहीं आ रहा मतलब चार से भी नहीं होगा तो क्रॉस कर दीजिए। पाँच के लिए पीछे पाँच होना चाहिए, यस। इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। छह के लिए दो और तीन दोनों से होना चाहिए तो ये तो तीन, दो में हो ही नहीं रहा तो क्रॉस। आठ के लिए दो और चार में भी होना चाहिए, ज़रूरी है कि दो और चार में भी हो तो दो में ही नहीं है तो आठ में तो बिल्कुल भी नहीं होगा। नौ से तीन से तो एटलीस्ट होनी चाहिए तो ये तो ऑलरेडी तीन से नहीं है, इसका देखेंगे हम। चार और दो छः छः और नौ पंद्रह पंद्रह नौ के पाड़े में नहीं आता है, क्रॉस। चार चार आठ और एक नौ नौ के पाड़े में आता है नौ, यस तो ये होगा ट्रू। नेक्स्ट है दस से पीछे ज़ीरो होना चाहिए तो किसमें भी ज़ीरो नहीं है। ग्यारह से पाँच और तीन आठ आठ में से दो गया तो छः छः ग्यारह के बारे में नहीं आता। नौ और चार तेरह तेरह में से दो गया तो ग्यारह ग्यारह क्या आता है? यस। नेक्स्ट चार और एक पाँच पाँच में चार गया एक तो ये क्रॉस। नेक्स्ट कार्यपत्रक सिक्सटी सिक्स का फ़र्स्ट क्वेश्चन ग्यारह से विभाज्यता। दाएँ से विषम स्थान, स्थानों के अंकों का योग, विषम स्थान के अंकों का योग करना है तो एक और तीन का जोड़ेंगे तो तीन और एक, तीन प्लस एक चार, और फिर दो से सम स्थानों का तो तीन और एक चार चार में चार गया ज़ीरो, अंतर इतना हो गया। नेक्स्ट है, पहले हम लेंगे नौ, आठ और छः तो छः प्लस आठ प्लस नौ छः में आठ चौदह चौदह में नौ आप जोड़ दीजिए तेईस, फिर इधर ज़ीरो और एक बचा तो एक प्लस ज़ीरो का कितना हो जाएगा एक, तेईस में से एक माइनस कर दीजिए बाईस। नेक्स्ट छः चार और आठ, आठ प्लस चार प्लस छः, आठ और चार बारह, बारह में छः जोड़ा हमने अट्ठारह, और छः प्लस एक कितना हो गया सात। अब अट्ठारह में सात घटा लीजिए, अट्ठारह में सात गया तो कितना बचेगा ग्यारह। नेक्स्ट सात और आठ और नौ, तो नौ प्लस आठ कितना हो गया सत्रह, सत्रह में सात जोड़ा तो कितना हो गया चौबीस। इधर है छः और सात, तेरह, चौबीस में से सत, तेरह गए तो कितना बचा? ग्यारह। अब ये सारी जो संख्या है ना वो ग्यारह के पाड़े में आती है, इसलिए ये सारी संख्या ग्यारह से विभाज्य होगी। नेक्स्ट संख्या एक ज़ीरो पाँच तीन चार ग्यारह से पूर्णतः विभाजित है तो रिक्त स्थान में कौन सा अंक आएगा? ठीक है ना? चार अपन को जोड़ना है चार और तीन और ज़ीरो को, तो तीन और चार को जोड़ा सात आया, इधर पाँच और एक छः, तो यहाँ पे सात होना चाहिए क्योंकि ज़ीरो आ जाएगा, तो सात कब आएगा? जब यहाँ पर एक होगा, तो इसमें आएगा एक। आंसर क्या होगा इसका? एक। नेक्स्ट संख्या पाँच हजार सात सौ बहत्तर में से कम से कम क्या घटाया जाए कि दस से विभाज्य हो जाए, तो दो घटा लीजिए इसमें से, माइनस दो करेंगे, दो में से दो गया तो ज़ीरो आ जाएगा, तो दो, क्या घटाना है? दो। नेक्स्ट संख्या सिक्स सिक्स फाइव फाइव में से कम से कम क्या जोड़ा है कि पाँच से विभाज्य हो जाए, तो इसमें ज़ीरो जोड़ दीजिए क्योंकि इसमें ऑलरेडी पाँच है, तो ज़ीरो जोड़ने पर पाँच से विभाज्य हो जाएगी। नेक्स्ट सेम विभाज्यता का नियम, दो आठ है पीछे दो से विभाज्य होगा, छह है पीछे दो से विभाज्य, नौ है पीछे दो से विभाज्य नहीं होगा। अब तीन के अंदर देखते हैं तो तीन के अंदर इनको जोड़ेंगे, आठ और नौ सत्रह, सत्रह में पाँच जोड़ा बाईस, बाईस में आठ जोड़ा तीस, तो तीस यस। छः छः है तो ऑलरेडी तीन से जाएगा ये, तो चार और पाँच नौ, नौ हो गया, नौ में छः जोड़ा तो कितना आया पंद्रह, पंद्रह में आठ जोड़ दीजिए आप, पंद्रह में हम आठ जोड़ेंगे तो तेईस, तेईस में नौ जोड़ेंगे तो तेईस में नौ जोड़ेंगे तो बत्तीस, बत्तीस नहीं होता है तीन से, दो से है तो अपन चार से चेक कर लेंगे, चार से ये नहीं है, चार से चार एकम चार, चार से ये भी नहीं है, पाँच से करेंगे, पाँच से पीछे जीरो या पाँच होना चाहिए तो किसी में भी नहीं है। छः से अगर दो और तीन दोनों से है तो छः से भी होगा, टिक कर दीजिए, दो और तीन दोनों से तो छः से भी होगा, ये नहीं होगा। आठ के लिए आठ एकम आठ बचा एक, आठ एकम आठ बचा कितना सात, तो ये नहीं होगा। चार से नहीं हो रहा तो आठ से बिल्कुल नहीं होगा। नौ से, नौ के लिए अंकों का योग तीन से होगा तो नौ से हो सकता है, तो तीन से होगा तो नौ से हो सकता है, तो ये तो नहीं होगा, फिर लास्ट वाला नहीं होगा। इसमें हम करके देखते हैं, छः में छः दो बारह, छः अठारह, छः चौका चौबीस, छः पंजे तीस, छः छड़ा छत्तीस, तो यस इसका टोटल आया था तीस, तो तीस नौ के बारे में नहीं आता इसलिए नहीं होगा। दस से के लिए पीछे जीरो होना चाहिए तो इसमें किसी में भी जीरो नहीं है इसलिए क्रॉस। ग्यारह के लिए हम इसको अंकों को क्या करेंगे, एक नौ और आठ कितना होगा, सत्रह और आठ और पाँच तेरह। माइनस कर दीजिए, सत्रह में से तेरह कट किया तो कितना आया? चार आएगा जो ग्यारह के पड़े में नहीं आता। नेक्स्ट छः एम छः छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, छः एम छः छः दो बारह, छः तिया अठारह। इधर भी अठारह में से अठारह गया, ज़ीरो आएगा तो ज़ीरो ग्यारह के पाड़े में आता है। फिर नौ में छः जोड़ा, छः में चार तो उन्नीस और पाँच और आठ तेरह, तो ये भी नहीं होगा।